मनुश्यों और मधुमक्यों का प्यार और नफरत दोनों का ही रिष्टा है मधुमक्यों डंक मारने और शहद बनाने के अलावा भी बहुत कुछ करती है वे लगभग हमारी सारी ही उपयोग में आने वाली फसलों का पॉलिनेशन भी करती है ग्लोबल वार्मिंग और खेती में पेसिसाइट्स का अथ्यदिक इस्तेमाल मधुमक्यों की घटी हुई संख्या का प्रमुक कारण है ये कि अगर हम सावधान ना हुए तो जल्दी ही अपने आपको एक बड़ी परेशानी में पाएंगे क्या हो अगर मधुमक्यां खत्म हो जाए? फसलों का उगना इतना कम हो जाएगा कि फल और सबजियां आपको मू मांगे दाम पर मिलेंगी मधुमक्यों के ना रहने पर चिडियों, चमगादनों और तितलियों जैसे अन्य जीवों को पॉलिनेशन का काम करना होगा सबसे बुरी स्थिती में मधुमक्यों का खत्म होना फूड जेन्स को खत्म कर देगा चलिए इस विश्व को सही तापमान पर रखने की कोशिश करते हैं पेस्टिसाइड्स के लिए एक सुरक्षित उपाई ढूंगते हैं विश्व के इन सबसे मेहनती मजदूरों पर थोड़ा विश्वास करते हैं क्योंकि इन छोटी छोटी चीजों को अंदेखा करना तो आसान है पर इनके परणामों को नहीं